तोते और कबूतर की कहानी। झूठा तोता। एक समय की बात है, एक जंगल में जग्गू नाम का एक तोता था। उसे बड़ी बड़ी डींगे मारने में बहुत मजा आता था। वैसे तो जंगल के बहुत से जानवर इस बात को समझने लगे थे कि जग्गू तोता सिर्फ झूठ बोलता है, पर फिर भी उसने अपनी आदत नहीं छोड़ी। एक बार जंगल में एक नई चिड़िया आई और जग्गू ने सोचा कि अब वो उसे अपने झूठ का शिकार बनाएगा। जग्गू तोता उस चिड़िया के पास गया और हमेशा की तरह बड़ी बड़ी डींगे मारने लगा। उसने चिड़िया से कहा कि वो अभी अभी एक शाही दावत से आ रहा है, जहां पर उसे खाने के लिए एक से एक पकवान मिले। वो चिड़िया जग्गू की बातों पर भरोसा भी कर रही थी, क्योंकि वो उसकी असलियत नहीं जानती थी। तभी वहां पर कौवा आता है और वो कौवा जग्गू तोता को झूठ बोलने पर उसकी निंदा करता है, पर जग्गू को इस बात से फर्क थोड़ी ना पड़ता था। वो मुंह टेढ़ा करके वहां से चलता बनता है। जग्गू अपनी आदत के चलते जंगल के हर एक जानवर के पास जाकर बड़ा से बड़ा झूठ बोलकर आ जाता था। कभी वो कहता कि वो मोर से भी अच्छा नाच सकता है, तो कभी कहता कि वो आसमान में दूसरे पंछियों से भी ज़्यादा ऊंचा उड़ सकता है, तो कभी वो कहता कि उसके पास बहुत सारा पैसा है और वो बहुत अमीर हैं। इसी तरह के झूठ से जग्गू तोता की जिंदगी चल रही थी। सुंदर सा कबूतर जंगल में आया। जंगल के बाकी जानवर उसे देखकर बहुत खुश हुए और उससे पूछने लगे कि वो कहाँ से आया है। जैसे ही जग्गू तोता ने उस चिड़िया को देखा, अपनी आदत के चलते वो फिर डींगे मारने लगा। जग्गू कबूतर से कहता कि वो पूरी दुनिया घूम चुका है और उसे खूबसूरत होने का खिताब भी मिला है। कबूतर उससे कुछ कहना चाह रहा था, पर जग्गू तोता उसकी एक नहीं सुनता और खुद की तारीफ करते हुए झूठ पर झूठ बोलता चला जाता है। जग्गू कबूतर से कहता है कि वो बहुत अमीर है और उसका शाही परिवार में आना जाना लगा रहता है, तो कबूतर जग्गू से कहता है कि अगर ऐसी बात है तो उसे वहां से चले जाना चाहिए, क्योंकि वो खुद शाही परिवार से आया है जहां के राजा जग्गू तोता को काम में रखना चाहते थे, जिसमें उसे अच्छा खाना और अच्छे रहने की जगह भी मिलती। पर जबकि जग्गू पहले से ही इतना अमीर है तो उसे इन सब की क्या ज़रूरत है। जग्गू को अपनी गलती का एहसास होता है और वो कबूतर से कहता है कि वो सब झूठ बोल रहा था और कबूतर से माफ़ी मांगता है, पर कबूतर उसकी एक नहीं सुनता है और वहां से चला जाता है। तभी वहां कौवा आ जाता है और जग्गू को, को ताना मारता है कि उसकी झूठ बोलने की आदत से आज उसने इतना अच्छा अवसर खो दिया। अब जग्गू को अपनी गलती का एहसास होता है और सभी से क्षमा मांगता है और अपनी झूठ बोलने की आदत को पूरी तरह से छोड़ देता है।
इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि झूठ बोलने से हम बहुत बड़ी मुसीबत में पड़ सकते हैं और झूठ बोलने से अंत में सिर्फ हमारा ही नुकसान होता है, इसलिए हमेशा सच बोलना चाहिए।